जबलपुर के पाटन थाने में एक गांव के झगड़े की सूचना पर पहुंची एफ आर we dial hundred में तैनात आरक्षक प्रदीप पर गांव के ही लोगों ने हमला कर दिया। बीती रात हुए इस हमले में थाने के आरक्षक प्रदीप को गंभीर चोट पहुंची, उसे इलाज के लिए मेडिकल अस्पताल में भर्ती किया गया। पाटन थाना प्रभारी शिवराज सिंह ने बताया कि इस मामले में पुलिस ने धारा तीन सौ सात सहित अन्य धाराओं के तहत प्रकरण दर्ज किया और हमला करने के मामले में पिता दो पुत्रों सहित चार लोगों को गिरफ्तार किया है। जबलपुर से संवाददाता कदीर खान की रिपोर्ट।
जी सर।
ग्राम सिंगोरी में भूप सिंह और नीकराम चौधरी हैं, दोनों सगे भाई हैं। इनका काफ़ी दिन से आपस में विवाद चल रहा है। तो कल रात में नीकराम ने भूप सिंह के साथ मारपीट की, गाली गुप्तार किया, जो भूप सिंह थाने में रिपोर्ट दर्ज कराया था, जो रिपोर्ट पे अपराध पंजीबद्ध किया गया था। इसी दौरान भूप सिंह के परिवार वालों ने पुनः सौ नंबर डायल करके इवेंट दिया था, जो सूचना पर सौ नंबर वाहन और स्टाफ सिंगोरी गांव गया था। जो पुलिस को देखकर नीकराम, नीकराम का लड़का राहुल, रूपेश और देवदास, ये चारों ने सोचा कि पुलिस उसके भाई के पक्ष में काम करने आई है। तो चारों लाठी लेकर माँ बहन की बुरी बुरी गाली देकर प्राणघातक हमला पुलिस के ऊपर किया। जो आरक्षक प्रदीप शर्मा के सिर, हाथ, हाथों में काफ़ी गंभीर चोटें आई, जिसे डॉक्टर ने यहाँ प्राथमिक उपचार के बाद मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया, जो मेडिकल कॉलेज में उपचारार्थ भर्ती है। और इन चारों आरोपी नीकराम, राहुल, भूपेश और देवदास को गिरफ्तार कर लिया गया है और गिरफ्तार करके माननीय न्यायालय पेश किया गया है, जो माननीय न्यायालय ने चारों को जेल भेज दिया।